भाई खुल जा भाई खुल जा खुल जा नॉट पैड यार ओके नहीं नहीं बाई गिरपड मत यार गाईस कुछणाइन पहले रियल मी ने भाई हैडफोन और ट्व्स के मार्केट में कैदम रखा उनलोग ने लास्ट इयर मैं क्या बुरूँगा लास्ट इट्रेशन जो था उनका रियल मी बर्ड्ज एर निकाला था उसके बाद बर्ड्ज एर प्रो भी निकाला था तो जो ब जिसका नाम है Realme Birds Air 2 भाई इसको निकल लग बग लग लग एक बाईने से भी जादा हो गया मेरे खहल से लेकिन कहीं अविलेबल नहीं है भाई मैंने Realme के अप्लिकेशन पर ट्राई कर लिया मैंने Flipkart पर ट्राई कर लिया कहीं नहीं को मिला बाद में अब मतलब इतने दिनों बाद मेरे को जाके Flipkart पर मेला तो मैंने मंगाया भाई बहुत सारी तारीफ हैं इसकी मैंने अल्रेडी सुन चुका हूँ लेट सी भाई कैसा प्रोड़क्ट आपको सारी चीजे बताने वाला हूँ कि यह प्रोड़क्ट है कैसा मतलब मेरे इनिशल इंप्रेशन सारे महां आपको बताने वाला हूँ सब्सक्राइब कैसे वामीज हैर उस अंबक्सिंग ओर्डस अर्विद्स प्रोड़क्ट हैँ तो इस इस यसमलोग बॉक्स अंबक्सिंग का बॉक्स तो यही यलो का बोट्र्वा का बॉक्स है तोप पे तो हमको वही मिल जाता है जो अपना Realme का Birds Air 2 है इस बार थोड़ा सा अलग लग रहा है यह साइड में रखते हैं इसको इसके अंदर हमको थोड़ा पेपर मिल जाता है इस साइड में हमको यहां पर एक USB Type-C केबल मिल जाती है और यहां पर हमको कुछ इयर टिप मिल जाता है एक्स्ट्रा इयर टिप कुछ इस तरह का दिखता है highly glossy पूरा-पूरा plastic का है लेकिन quality seems really good ओ वाव यार क्या ही must have पूरा spring loaded है एक तो must quality है मतलब जो build अगेरा है ऐसा hill-dool नहीं रहा है भाई मस्त quality है इसमें not bad इधर पर type c का port है यहां पर एक button है जैसे के आप लोग देख रहो यह देखे का भी नहीं इतना जादा glossy है यह रहा button तो कुछ इस तरह का look है भाई इन लोग का okay not bad यार actually मैं काफी अच्छा design किया है इस बार यहल में all on है पूरा यह जो stem बोलत इसको stem पूरा गोल गोल है और यह normal से design है okay not bad यार okay नहीं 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 भाई गीर पड़ मत यार हलके से बहुत ज़्यादा हलके अक्चुली बहुत ही ज़्यादा हलके यह जो एजद दिखरें आपको यह भी भी हलके हलके शार्प ही लग रहे मेरको और थोड़ा स्मूध होना चेता मैं यह बोलू है definitely इधर पर contact pins है और microphone दिया हुआ है इधर पर भी एक microphone है ANC के लिए उपर के साइड में अलगी pattern है भाई दर पर खडडडड़ दिया वह बेसिकली वह जो ANC के लड़ता यहां पे भी है और कुछ इस तरह से निकल जाता है इस तरह का कुछ दिखता है कान में पहन लेता हूँ मैं रियल में बर्ट जार 2 आ गया इट इस पैड एक चोटा सा चाइम आया कान में लगान के बाद पहले मैं कुछ NCS से बजा देता हूं NCS भाई यह तो बहुत ही तादा लावड है और इसके दिदर यह वाला फीचर है कान में लगाओ प्ले हो जात की तो मेरे को यह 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 बहुत जादा अच्छे लग रहे हैं लाइक मैं स्टार्ट करू बिल्ड कॉलिटी और डिजाइन से तो डिजाइन बहुत जादा अच्छा है जैसे का आप लोग देख रहे हो मतला नॉर्मल सिलिंड्रिकल एक्दम प्लेन स्मूड डिजाइन है लोग ने अलग कर दिया तो भाई यह थोड़ा एरपोर्ट का कॉपी कॉपी नहीं बोलेगा कोई भी और स्पेशली ब्लैक कलर में तो बहुत मज़ता है वाइट कलर में थोड़ा स्टेंड आउट होता है जो मेरे को उतना पसंद नहीं आता है कमफर्ट की बात करू लाइक मैंने जादा देर तो यूज नहीं किया पिछले एक दो गंटे से मैं यूज कर रहा हूँ इसको तो मेरे को काफी कमफर्टेबल लगा मैंने कंटिनसली एक गंटे से लगा कर रहा था एक गंटे से जादे ही हो गया और कंटिनसली गाने सुन रहा हूँ मैं यह सब कर रहा को कॉल आ रहा है मैंने डबा कोला कान में लगाने तक कनेक्ट जाता भाई यह फास्ट कनेक्शन है अब उसके बाद भाई इसके अंदर जब मैं फीचर की बात करू तो हमको इसके अंदर रियल्मी लिंक एप्लिकेशन मिल जाता है and hands down अभी तक के मैंने कोई भी एप्लिकेशन यूज नहीं क्या जो इतना अच्छा और इतना intuitive है भाई हम रियल्मी लिंक एप्लिकेशन खोलेंगे तो इधर पर जो भी आपके सारे प्रोडक्स है रियल्मी के वो इधर पर सब दिख effect है बाकि आपको कैसे control करना like touch control यहां से आप सब कुछ change कर सकते हो auto answer enable कर सकते हो volume enhancer बहुत तगड़ी चीज़ है volume enhancer और जादा louder हो जाता है इससे sound enhancer और भाई यह dynamic और bass boost और bright काफी जादी अच्छी जीज़ है भाई like bass boost कर दोगा न तो जो high frequencies है और medium frequencies है वो थोड़ी कम हो जेंगी और पूरा bassy bassy सुनाई देगा और जो bright है उसमें ना bass एकदम मतलब dub जाएगा और बाकि जो high tones है like जो चन चन की आवाद रहती है वो सब एकदम अच्छे सुनाई देती है और dynamic में दोनों mix करके सुनाता है तो यह भी decent रहता है और game mode तो आपको पताए यह game mode है तो instrument suppression बहुत अच्छे से किया हुआ है मैंने 23 काना सुना मेरे को बहुत अच्छा लगा भाई I really like the sound quality of this earphone bass बोल दो या फिर तुम treble बोल दो या फिर basically जो vocals होता है और जो high tones होती है बहुत अच्छे से सुनाई देती है like अगर background में को instrument बज रहा है तो वो आपको समझना आगा क में ये particular instrument बज रहा है तो मेरे को ये काफी अच्छा लगा मतलब instrument suppression अच्छा है और plus R1 frequency को काफी अच्छे से produce कर पाता है ये मेरे को काफी अच्छा लगा like फिलहाल जिस है मैं बताए मैं OPPO के ये earphones को यूज़ कर रहा हूँ तो इनके 95% level तक कौच जाता है लेकिन ये इत वेराज ये 95% frequency को बिना distraught के produce कर लेता लेकिन जो 5% बचता ना उसमें थोड़ा सा मार खाता है लेकिन मैं अभी 10,000 वाले से compare करो इसके लिए बता रहा हूँ अगर मैं कोई भी 5000 वाले earphone से compare करू like last year के जो TWS Pro वाले थे जो real में Birds Air Pro था उससे भी जाधा better तो भाई बहुत जाधा अच्छे हैं यह especially sound quality के माम में एक number लगे मेरे को even मैं OnePlus के बर्ट से compare कर दो जो यही same price में आता है OnePlus Bird Z उन सो भी बहुत जाधा अच्छे है sound quality के माम में हर माम में almost अभी अगर मैं sound quality के बाद call quality के बाद करू तो भाई इसके अंदर बहुत सारे माई के noise cancellation वगरा है तो call quality के में क्या ही बात करू एकदम जबर्दस call quality है मैं आपको एक indoor का sample सुना देता हूँ और outdoor का भी दे दूँ है यह इसकी sound quality है like यह इसका pick-up pattern में फिलाल कॉल क्यों अपने भाई को जैसे कि यहां पर देख रहे हो तो इसके अंदर ही रिकॉर्ड रहा मेरे फोन में तो कुछ तरह का आवास pick-up करता है outdoor की बात करूं तो भाई यह चुड़ा था outdoor का environment तो यह था एक sound quality का test उसकी बाद अगर मैं इसके बड़े feature की बात करूं जो है noise cancellation तो भाई इससे मैं बहुत जादा iam press 1994 इसका noise cancellation इसके noise cancellation ятся भी अच्छा है यह 10,000 वाली अईरिफोन देना इसको noise cancellation से भी अच्छा है लेकिन यह 10,000 वाली अईरिफोन आ करता है इसमें रहा हूं लेकिन इसमें create करता भाई थोड़ा करता है पहले के comparison में बहुत कम कर दिया लेकिन फिर भी pressure तो create होता है यह वाले यहरफोन में अगर मैं noise cancellation on करता हूं तो इसमें जरास ही भी नहोता भाई यह महंगा होने का यह फाइदा है लेकिन भाई इसका noise ना मैं जब इसके पॉस हो जाता है ठीक है music जो भी आपका गाना सुन रहे हो वह पॉस हो जाएगा चलो वह तो ठीक है लेकिन अगर noise cancellation on है आपने एक निकाला तो जो यह वाला है ना इसके अंदर तो noise cancellation on ही है अपने आप क्या होएगा मलूम जैसे आपने यह निकाला ना तो इसका जो noise cancellation अपने आप चल जाएगा दोनों का और music आपका start हो जागा तो यह सारी features में को बहुत अच्छे लगे बैटरी life की बात करो तो भाई अब भी तो मैंने use करना start किया इसका battery life अगर आ के बारे में हमनों full review में बात करेंगे जब मैं इसको अच्छे से use कर दूँगा उसके पहल पिलने क्या लाइक मैंने बहुत जादा मैं सी टीवी सीरीस तो बहुत देखता हूं तो मैंने अभी बैटर बैटर एक फ्रेंस का एपिसोड देख लिया मेरे को ज़रा भी latency अगरा फिलने वह बहुत सारे गाने सो नहीं मैंने YouTube मेरे को लोट इंसी नहीं पिल वा गेमिंग क अब मैं गेमिंग मोड औरन करता हूं आपको यह रेकमेंड नहीं करता हूं अगर आप कैजूली खेलते हो तो कोई प्राब्लम नहीं है लेकिन कॉंपेटिटिव खेलना तो भाई प्राब्लम हो सकती है जो मैंने इसकी तारीफ सोनी मैंने कोई जूट तारीफ नहीं सुनी भाई इवेन मैंने जो कुछ टाइम यूज किया इसके अंदरी मैं बहुत जादे इंप्रस्ट हो चुका हूं तो आप लोग डेफिनेटली परचेस कर सकते हो और अगर आपको जानना कि बैटरी बगरा क मैं क्या है तो या गाईज यह था एक चोड़ा था अंबोक्सिंग हैं मेरा फर्स्ट इंप्रेशन ओर्वियो अफ दिस रियल मी बर्ड जर्क टू आप वीडियो आपको पसंद आयोगी पसंद आई तो लाई शेयर सब्सक्राइब थैंक्यों सो मच वाचिंग दिस वीडिय करी बाई